हेलो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम Pre-Vedic Religion और Vedic Religion को डिस्कस करेंगे और इसी टॉपिक के साथ हमारी जो है थर्ड यूनिट स्टार्ट हो जाएगी। तो इसमें सबसे पहले हम रिलीजन को समझेंगे, फिर Pre-Vedic Religion किस तरीके से था एंशिएंट इंडिया में उसको समझेंगे और फिर हम Vedic Religion की बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि रिलीजन क्या है। तो religion is the science of soul, morality and ethics have their foundation on religion. Religion को बेसिकली बोला गया है कि साइंस ऑफ सोल है ये। साइंस ऑफ सोल का मतलब ये है कि कहीं ना कहीं रिलीजन को, जैसे हम हिंदी में बोलते हैं आत्मा, आत्मा शब्द से जोड़ा गया है। तो रिलीजन जो है बेसिकली हमारे सेल्फ से जुड़ा हुआ है और सेल्फ को ठीक करने की एक तरह से क्या है, ये साइंस है। और साथ में इसमें मॉरलिटी और इथिक्स की बात की गई है कि हमारे अंदर नैतिकता होनी चाहिए, हमारे अंदर इथिक्स होने चाहिए। वही क्या करते हैं, हमारे अंदर रिलीजन का फाउंडेशन या बेस बनते हैं। Religion played an important part in the lives of the Indians from the earliest time. अगर हम रिलीजन को पढ़ते हैं या समझते हैं, एंशिएंट इंडिया को जब हम आ, समझने का प्रयास करते हैं तो हमें पता चलता है कि रिलीजन जो है, इंडियन लोग जो थे एंशिएंट इंडिया में और तब से लेके अब तक रिलीजन एक इंपॉर्टेंट पार्ट है लाइफ्स का। It assumed numerous forms in relation to different groups of people associated with them. और अगर हम और स्टडी करते हैं तो हमें पता चलता है कि जो रिलीजन है, है ना, वो न्यूमरस फॉर्म्स में अवेलेबल है, क्योंकि हमने देखा है कि कई तरह के लोग हैं, कई तरह के विचारधारा के लोग हैं, तो उनके रिलीजन में भी क्या है, कुछ ना कुछ डिफरेंस है। Religion and sorry religion in India was never static in character. अगर हम अपने इंडिया की बात करते हैं, एंशिएंट इंडिया से लेके अब तक बात करते हैं, तो रिलीजन कभी भी स्टैटिक नहीं रहा, कभी भी स्थायी नहीं रहा, है ना। रिलीजन का जो कैरेक्टर है वो हमेशा ही क्या होता रहता है, वो चेंज होता रहता है, डायनेमिक है। Indian spirituality is deeply rooted in ancient philosophical and religious traditions of the land. Indian spirituality, spirituality का मतलब है यहाँ पे आध्यात्मिकता। तो अगर हम जब रिलीजन को समझने की कोशिश करते हैं, एंशिएंट इंडिया में जाके रिलीजन को पढ़ने की कोशिश करते हैं या फिलोसफी की बात करते हैं, मतलब दर्शन शास्त्र की बात करते हैं, तो हमें पता चलता है चाहे वो फिलोसफी हो या रिलीजन हो, उसमें जो इंडियन ट्रेडिशन है उसका एक अपना रोल है, है ना। और ये कह सकते हैं कि जो इंडियन स्पिरिचुअलिटी है वो कहीं ना कहीं रिलीजन में और फिलोसफी में डीपली रूटेड है। आध्यात्मिकता जो है वो बेस में है। Philosophy arose in India as an enquiry into the mystery of life and existence. Mystery of life and existence मतलब ये पूरा जो एग्जिस्टेंस है किस तरीके से बना। मिस्ट्री ऑफ लाइफ जो जीवन के रहस्य हैं, है ना, कि भाई जैसे सिंपल क्वेश्चन है कि मैं कौन हूँ, मैं, मैं इस अर्थ पे क्यों आया हूँ, मेरी डेथ के बाद मेरा क्या होगा, इस तरह के जो मिस्ट्रीज हैं लाइफ की। और इस पूरे फिर हम ब्रह्मांड की बात करते हैं, एग्जिस्टेंस की बात करते हैं, तो फिलोसफी का जो कॉन्टेक्स्ट है या फिलोसफी का जो एक तरह से, अ, इमरजेंस हुआ वो इन्हीं क्वेश्चंस के बेसिस पे इंडिया के अंदर हुआ। Philosophy provided a correct view of reality while religion showed the correct way of life. अब देखिए दोनों में डिफरेंस क्या है। फिलोसफी तो हमें रियलिटी की तरफ ले जाता है, है ना, जो हमारे आसपास जितनी भी चीजें हैं उनकी रियलिटी की तरफ हमें ले जाने का काम फिलोसफी करती है, दर्शन शास्त्र करता है। लेकिन रिलीजन हमें क्या बताता है कि हमारा लाइफ का करेक्ट वे क्या है, हमें किस डायरेक्शन में जाना है, वो रिलीजन बताता है। Philosophy provided the vision while religion brought about the fulfilment. तो फिलोसफी तो एक विजन हमें दे रहा है जब हम फिलोसफी या दर्शन शास्त्र की बात करते हैं। अब इस विजन को फुलफिल कैसे करना है वो हमें रिलीजन बताता है। Philosophy was the theory and religion was the practice. तो अगर हम फिलोसफी की बात करते हैं तो जैसे आप लोग डिफरेंट सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं उसमें थ्योरी और प्रैक्टिकल, है ना, दो चीजें होती हैं। तो ऐसे ही अगर हम बात करें तो फिलोसफी थ्योरेटिकल है पूरा, लेकिन जब हमें उसको प्रैक्टिस में लेके आना है, है ना, तो रिलीजन हमारा क्या हो जाता है, प्रैक्टिस हो जाता है। नाउ Pre-Vedic Religion की बात करें तो Pre-Vedic Religion basically Harappa civilization के अंदर किस तरह का रिलीजन था उसकी बात करेंगे। तो हड़प्पा सिविलाइजेशन जैसे मैंने आपको बताया था कि वो लगभग 3000 बीसी के आसपास, अ, इमर्ज हुई और हड़प्पन culture जो था वो मैच्योर हुआ 2600 बीसी और वो डिक्लाइन हुआ 1700 बीसी में। From the archaeological finding it may be presumed that the most important feature of the pre-Vedic Harappan religion was mother goddess और नेचर गॉडेस। अगर हम Pre-Vedic Religion की बात करते हैं तो कई सारे हमें आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स मिली हैं, एविडेंसेस मिले हैं, जिसके बेस पे ये पता चलता है कि जो Pre-Vedic Religion था वो मदर गॉडेस या नेचर गॉडेस से रिलेटेड था, है ना, एनवायरमेंट से रिलेटेड था। Seals from Harappa shows a female figure and a plant emerging from the navel.
इसमें कुछ ऐसे सील्स मिले हैं जिसमें एक फीमेल फिगर है और फीमेल फिगर के नेवल से जो है प्लांट इमर्ज हो रहा है, मतलब उसको बताया गया है कि ये कौन है, ये मदर नेचर है, ठीक है। Another representation shows a figure standing in a bifurcated tree may be interpret, interpreted to identify the mother goddess with the nature goddess. और इस कुछ इस तरह के भी रिप्रेजेंटेशन मिले हैं जिसमें एक बाइफर्केटेड ट्री है, मतलब ट्री बीच से जो है उसके दो पार्ट हो रखे हैं और सेंटर में जो है एक फीमेल फिगर है, है ना, तो वो ये शो कर रहा है कि वो मदर गॉडेस है या नेचर गॉडेस है, ठीक है। अमंग मेल्स, तो ये तो फीमेल गॉड की बात की है ना, और अगर मेल की बात करते हैं तो जो शिवा है, है ना, can be identify easily as a principal deity, मतलब गॉड शिव है, उनकी बहुत ज्यादा वर्शिप की जाती थी हड़प्पन रिलीजन में। Shiva was worship both in icon and in linga, ठीक है, तो शिवलिंग जैसे बोलते हैं तो शिवलिंग की फॉर्म में भी और आइकन की फॉर्म में भी दोनों तरीके से उनकी पूजा की जाती थी। The pre Vedic people might have been worshipping animals, animals को भी वर्शिप करते थे, तो कई तरह के सील्स मिले हैं जिसमें कई तरह के एनिमल्स हमें देखने को मिलते हैं, और साथ में ही जो Pre-Vedic पीपल थे वो नेचुरल ऑब्जेक्ट को भी वर्शिप करते थे, जैसे water, fire, trees etcetera. Various trees, plants and foliage have been depicted on a number of seals. Some scholars consider the existence of shamanism in Harappan religion. Harappan religion में बहुत सारे स्कॉलर्स ने ये भी पाया जब स्टडी किया कि एक उसका एक करेक्टरिस्टिक था या एक प्रॉपर्टी थी जिसको शैमनिज्म बोला गया है, है ना। कुछ लोग जो ट्राइबल पीपल हुआ करते थे उस टाइम पे हड़प्पन संस्कृति के अंदर, वो शैमनिज्म को बेसिकली फॉलो या प्रैक्टिस किया करते थे। अब ये होता क्या है ये देख लेते हैं। Shamanism is a religious practice that involves a practitioner who is believed to interact with the spiritual या spirit world. Shamanism जो है एक रिलीजियस प्रैक्टिस है जिसमें जो प्रैक्टिशनर हुआ करता था, ये कहा जाता था कि वो स्पिरिट से, जो स्पिरिट वर्ड है, है ना, उनसे इंटरेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। और उसका मेन गोल यही होता था, the goal of this is usually to direct these spirits और spiritual energies in the physical world for healing purpose. और ये कहा जाता था कि ये जो प्रैक्टिशनर है वो स्पिरिट से जो भी इंटरेक्ट कर रहा है तो उनको बेसिकली यही डायरेक्ट कर रहा है या उनसे यही कह रहा है कि आप इस फिजिकल वर्ल्ड में आए और फिजिकल वर्ल्ड में जो भी हीलिंग पर्पस का काम है, जो भी ठीक करने का काम है, लोगों को ठीक करने का काम या जो सोसाइटी के अंदर जो और भी चीजें उन सबको हील करने का काम करें। ठीक है, तो ये बेसिकली Pre-Vedic Religion था। और ये भी कहा जाता है कि क्योंकि हड़प्पन संस्कृति जो थी वो बहुत ज़्यादा वेल डेवलप्ड थी, अर्बनाइज थी, लेकिन उन्होंने अपनी रिलीजियस प्रैक्टिस को भी अच्छे से डेवलप कर लिया था। अब बात करते हैं Vedic Religion की। ठीक है, तो Pre-Vedic के बाद कौन सा स्टेज आई थी? वैदिक स्टेज आई थी। तो Vedic Religion किस तरीके का था ये देखा गया है। तो Vedic Religion बेसिकली वेदों से जो ज्ञान आया उसके बेस पे ये रिलीजन स्टार्ट हुआ और इसमें पुजारी हुआ करते थे जो वर्शिप या पूजा करवाया करते थे। The Vedic tradition at its early stage was primarily a tradition by priest. Priest के द्वारा चलाया गया ट्रेडिशन जो है वो वैदिक ट्रेडिशन या Vedic Religion कहा जाता है। Sacrifice involving the specialized priest and slaughter of animals was the chief form of religious practice. Vedic religion की बात करें तो इसमें सेक्रीफाइस को मींस जो बलि देना हम बोलते हैं, है ना, आ, उसको इंपॉर्टेंस दी गई है और इसको कोई स्पेशलाइज्ड प्रीस्ट परफॉर्म करवाता था और इसमें किसी एनिमल की जो है बलि दी जाती थी। Sacrifice was originally a rite of hospitality for the god and this was performed to obtain material rewards on earth and in heaven. तो बेसिकली इस तरह की जो बलि दी जाती थी वो भगवान को खुश करने के लिए दी जाती थी और ये कहा जाता था कि इस बलि को देने से गॉड जो है वो खुश हो जाएँगे और अर्थ के ऊपर जो है वो मटेरियल रिवॉर्ड करेंगे, कई तरह की सुख, सुख सुविधाएँ जो है वो अर्थ के ऊपर, अ, बरसाएँगे एक तरीके से, है ना, और वही जो सुख सुविधाएँ वो हेवन में भी देंगे। Ancient seers have suggested two approaches with reference to the Vedic religion. जो एंशिएंट स्कॉलर्स हैं, एंशिएंट, अ, जो स्टडी करते हैं, उन्होंने बेसिकली, अ, Vedic Religion के दो अप्रोचेस बताए गए हैं। एक बताया गया है प्रवृत्ति लक्षण, प्रवृत्ति लक्षण, और दूसरा बताया है निवृत्ति लक्षण। प्रवृत्ति लक्षण में बताया गया है करेक्टराइज्ड बाय एक्शन, किस तरह की प्रवृत्ति है ह्यूमन बीइंग की, तो बेसिकली इसको एक्शन से जोड़ा गया है कि हम कैसे अपने एक्शन के थ्रू रिलीजन को परफॉर्म कर सकते हैं। और दूसरा है निवृत्ति लक्षण बताया गया है रिलीजन का, उसमें यह कहा गया है कि कैसे रिनंसिएशन से बहुत सारी चीजों को त्याग करके हम अपने रिलीजन को फॉलो कर सकते हैं। The aim of religion is also two fold. अब दो ऑब्जेक्टिव हैं, क्या क्या है? एक है अभ्युदय और दूसरा है निःरहस्य। अब अभ्युदय क्या है? अभ्युदय का मतलब है prosperity in the life in this world and enjoyment in heaven in the life after. तो रिलीजन को फॉलो करने का बेसिकली दो एम बताए गए हैं। पहला बताया गया है अभ्युदय। अभ्युदय में यह कहा गया है कि लाइफ में हम लोगों के पास प्रॉस्पेरिटी बनी रहे और हम जब डेथ हो जाए तो उसके बाद जब हेवन में जाए तो वहां पे भी एंजॉयमेंट करें। तो इसके लिए क्या कर रहे हैं, बेसिकली रिलीजन को फॉलो कर रहे हैं। दूसरा है निहर रहस्य, permanent freedom from all bondage and suffering, state of eternal bliss. तो बेसिकली ये एक तरह से आ, मोक्ष की बात की गई है कि जो भी बॉन्डेजेस हैं, है ना, जो भी रिश्ते नाते हैं उनसे पूरी तरह से फ्री हो जाएं। और स्टेट ऑफ इटर्नल ब्लिस का मतलब है परम आनंद की प्राप्ति हो जाना, ठीक है। बाकी के जो हम इसमें देखते हैं कि Vedic Religion में जो मंत्रा और जो इस तरह की चीजें बोली जाती थी वो कहाँ से आती थी? The mantra and Brahmana parts of the Veda serve the purpose of Abhyudaya, whereas Aranyaks and the Upanishad teach the ways and means of Nihrahasya, ठीक है। तो वेद के अंदर जो भी ब्राह्मणा और मंत्र दिए गए हैं वेदों के अंदर, उनसे तो अभ्युदय का पर्पस सॉल्व होता है, और जो अरंक्याज और उपनिषद में टीचिंग्स दी गई हैं उनसे हमें निरहस्य के बारे में पता चलता है। तो इस, इसमें हमने देखा कि कैसे Pre-Vedic Religion लोग फॉलो करते थे और कैसे फिर Pre-Vedic से Vedic Religion में लोग आए और उनके क्या-क्या करेक्टरिस्टिक्स थे। तो आज के लेक्चर में हम इतना ही रखते हैं। Thank you.